Horror stories in hindi में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोग इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को subscribe कर लीजिए। आज वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक बहुत मज़ेदार गेम के बारे में बताना चाहता हूँ, जिसे घर बैठे ही खेलकर आप लोग खूब सारा पैसा कमा सकते हो। इस गेम का नाम एविएटर है और ये गेम फोराबेट का मोस्ट पॉपुलर गेम है। चलिए अभी मैं आप लोगों को खेल के दिखाता हूँ। ये मैंने बेट लगा दी तीन हज़ार की और ये देखिए मेरा प्लेन ऊपर जा रहा है और मुझे टू एक्स का प्रॉफिट हुआ। यस, अब आप लोग देख सकते हो इसे खेलना कितना आसान है। मैंने दूसरी बेट पाँच हज़ार रुपये की लगाई है। बस आप लोगों को इतना ध्यान रखना है कि प्लेन को क्रैश होने नहीं देना है और प्लेन को क्रैश होने से पहले ही कैश आउट करना है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो मुझे अभी अभी थ्री एक्स का प्रॉफिट हुआ। और आप लोगों को सबसे अच्छी बात मैं ये बताता हूँ कि इस गेम को खेलकर जो भी पैसा है इसे आप लोग फ़ोन पे, पेटीएम या जी पे से अपने अकाउंट में आप लोग तुरंत 10 मिनट के अंदर इसका विड्रॉवल कर सकते हो। अभी जो पैसा मैंने विड्रॉ किया हूँ उसका स्क्रीनशॉट आप लोगों को दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप लोग भी खेलिए और खूब जीतिए। लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी जाकर रजिस्टर करिए और पाइए 200% का welcome bonus तीस हज़ार रुपये तक। चलिए अब बढ़ते हैं हमारी कहानियों की ओर। दोस्तों हमारी अगली कहानी हमें पूजा ने भेजी है। चलिए इनकी कहानी शुरू करते हैं। ये घटना आज से 10 से 15 साल पुरानी है, जब हम लोग अपने नए घर में शिफ्ट होने वाले थे। नया घर सिर्फ बोलने के लिए था। हम जिस घर में शिफ्ट हो रहे थे वो घर हमने रेंट पर लिया हुआ था। वैसे तो वो घर काफ़ी समय से बंद पड़ा हुआ था और ज़्यादा समय से बंद रहने की वजह से वो घर बहुत ज़्यादा गंदा था। जब हम लोगों ने उस घर को देखा तो हम लोगों ने ये सोचा कि पहले इसमें सफाई करनी पड़ेगी और हमें उस घर की सफाई करने में तीन से चार दिन लग गए। सफाई पूरी होने के बाद जब हम लोग वहाँ से सामान लेकर शिफ्ट होने लगे, तभी हमारे पुराने घर से नए घर पर शिफ्ट होने में हमें रात हो गई थी। रात के कुछ साढ़े नौ बजे के आसपास हम लोग उसी पुराने घर में जो कि रेंट पर लिए थे वहाँ पर शिफ्ट हुए। घर के बाहर एक आंगन था। उस ट्रक में से सारा सामान अपना निकालकर पहले तो हम लोगों ने बाहर आंगन में रख दिया और उसके बाद धीरे-धीरे एक-एक सामान ले जाकर अंदर रखने लगे। जब मैं सामान अंदर ले जा रही थी तब मैंने आंगन से कुछ ही दूरी पर एक औरत को काले रंग के कपड़े में देखा था और वो औरत वहीं पर खड़ी हुई थी। मैं उसे देखकर काफ़ी ज़्यादा आश्चर्यचकित रह गई कि इतनी रात में यह औरत अकेले यहाँ पर खड़े होकर क्या कर रही है। मेरी एक छोटी बहन भी थी जो कि वहीं सामान के पास खड़ी होकर सामान का ध्यान रख रही थी।
और मैं और मेरा बड़ा भाई, हम दोनों ही धीरे धीरे एक एक बॉक्स बाहर से अंदर ले जा रहे थे। जब मैं दोबारा बाहर आई, तब मैंने अपनी छोटी बहन से पूछी कि अभी वहाँ पर एक औरत खड़ी थी ना, वो औरत कहाँ है? वो कहने लगी कि यहाँ पर तो कोई भी औरत नहीं थी, आपको कौन सी औरत दिखी? मैंने उससे कहा कि वहाँ पर एक औरत खड़ी थी, मैंने अपनी आँखों से देखी थी उसे, लेकिन अब वो दिखाई नहीं दे रही और वो हमारी ही ओर देख रही थी। मेरी छोटी बहन मुझसे कहने लगी कि हो सकता है देख रही होगी, मुझे नहीं पता, और शायद उसे ये बात लग रही होगी कि हम लोग यहाँ नए आए हैं, हो सकता है वो हमसे दोस्ती करना चाहती हो और यहीं कहीं आसपास में रहती हो। मैंने भी मेरी छोटी बहन से कह दी कि हाँ, शायद तेरी बात सच है, लेकिन पता नहीं मेरा मन अब बेचैन था। सामान अंदर ले जाने के बाद हम सभी लोग काफ़ी ज़्यादा थक चुके थे। मेरे मम्मी पापा अपने कमरे में जाकर सो गए, मेरा भाई वो अपने कमरे में चला गया और मैं और मेरी छोटी बहन हम दोनों ही जो कमरे में जाकर हमें सोना था वो पूरी तरह से साफ नहीं था, तो हमने सोचा कि थोड़ी सी सफाई बाकी है वो कर लेते हैं और फिर सो जाएंगे। उसके बाद हम लोगों ने उस कमरे की अच्छे से सफाई की और फिर मैं और मेरी छोटी बहन उस कमरे में बिस्तर लगाकर लेट गए। लेकिन मुझे नींद ही नहीं आ रही थी। मेरे मन में अब भी वही औरत घूम रही थी। तभी मैं वहाँ से उठी और उठकर अपने कमरे की खिड़की में जाकर देखने लगी। मैंने देखा कि बाहर अब कोई घूम रहा है और कुछ आवाज़ें आ रही है। कुछ बड़ा सामान था जो हम लोगों ने बाहर से अंदर नहीं लेकर गया था। मैंने देखा कि वो आवाज़ें सामान की ही आ रही थी और ऐसा लग रहा था कि बाहर जो कोई भी घूम रहा है वो सामान को एक जगह से दूसरी जगह घसीट रहा है। मुझे ऐसा लगा कि शायद कोई चोरी ना कर ले हमारा सामान। तब मैं तुरंत मम्मी पापा के कमरे में गई और जाकर उन्हें नींद से जगा दिया। मेरे मम्मी पापा, मेरा भाई और मेरी छोटी बहन, हम सभी लोग अपने घर का दरवाज़ा खोलकर जब बाहर निकले तो बाहर बस एकदम सन्नाटा था और वहाँ जो हमारा बड़ा सामान अंदर लेने का रह गया था वो वैसे के वैसे ही पड़ा हुआ था। तभी ही मेरी छोटी बहन कहने लगी कि आंगन के बाहर से देखो धुआं उठ रहा है, शायद कुछ जल रहा है। हम सभी लोग अपनी आंगन की दीवार के पास चले गए। वहाँ एक बड़ा सा पेड़ भी था और वो पेड़ वैसे तो आंगन की दीवार को लग कर ही था, लेकिन उसका साया पूरा ही हमारे घर पर पड़ता था। वो एक पीपल का पेड़ था। उसके नीचे जब हम लोगों ने जाके देखा तो कुछ जल रहा था। समझ नहीं आ रहा था कि क्या जल रहा है। बहुत ध्यान से देखने के बाद में समझ में आया कि वो एक काली बिल्ली जल रही थी जो कि अब पूरी तरह से मर चुकी थी।
और जलने की वजह से उसका शरीर एकदम ज़्यादा अकड़ चुका था। उसके शरीर से पूरा खून भी जल चुका था। वो जलने के बाद काफ़ी ज़्यादा भयानक लग रही थी। लेकिन अब सवाल ये था कि बिल्ली पहले से ही कटी फटी थी, यानी कि बिल्ली दो भाग में बटी हुई थी। समझ में नहीं आ रहा था कि उस बिल्ली को इतनी बुरी तरह से किसने मारा होगा। मैं डर के मारे चिल्लाने लगी और मैं मेरे पापा से कहने लगी कि पापा ये बिल्ली है और मुझे देखकर वॉमिट होने लगी। तो मैंने कहा कि पापा इसे यहाँ पर किसने मार के फेंका और अभी तो हम आए थे, यहाँ पर कुछ नहीं था। आसपास जितने भी लोग हैं सबके कमरे दरवाजे बंद हैं, सभी लोग सो चुके हैं। मेरे पापा मुझसे कहने लगे कि घबराओ मत, पैनिक होने की कोई बात नहीं है, अभी घर पर चलो, हम अगली सुबह में सब देख लेंगे। हम सभी लोग अपने अपने कमरे में चले गए और जाने के बाद हम सभी सो गए। जब अगली सुबह हुई और वहाँ बाहर निकलकर जब हम लोगों ने देखा तो पाया कि अब वहाँ पर कुछ नहीं है, लेकिन हाँ, उस ज़मीन पर आग के जलते हुए निशान दिखाई दे रहे थे। सवाल ये था कि वो बिल्ली कहाँ चले गई। मेरे पापा हम लोगों से कहने लगे कि हो सकता है कोई कुत्ता या कोई जानवर उस बिल्ली को उठाकर लेकर चला गया होगा। मैंने कहा पापा उस बिल्ली में बचा ही नहीं था, आग लगने की वजह से उसका खून तक सूख चुका था। मेरे पापा ने हम लोगों से कहा कि इन सब बातों पर ज़्यादा ध्यान मत दो, बस जो होना था वो हो गया, अब यहाँ से अपने अपने काम पर ध्यान दो। मैं और मेरी छोटी बहन हम दोनों ही घर में जो सारा सामान लेकर आए थे उसे सजाने में लग गए। मेरा भाई कहीं बाहर चले गया किसी काम से और पापा ऑफिस थे। मेरी मम्मी की तबीयत थोड़ी ख़राब हो चुकी थी तो वो बेड रेस्ट पर थी। अब हम लोग जब काम ख़त्म करके शाम के समय बैठे हुए थे तब मैंने फिर से उसी औरत को दूर खड़े हुए देखा और इस बार वो औरत धीरे धीरे चलते हुए आई, उसी पीपल के पेड़ के पास आकर रुक गई, जैसा मानो वहाँ पर वो किसी से बात कर रही हो या उस पीपल के पेड़ के नीचे खड़े होकर कोई उसका इंतज़ार कर रहा हो। वो कभी पेड़ को देखती तो कभी मुझे देखती। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि वो ऐसा क्यों कर रही है। मैंने अपनी छोटी बहन से कहा कि देख अब तुझे वो औरत दिख रही है। मेरी बहन ने कहा कि हाँ, वो औरत कौन है और इतनी अजीब क्यों लग रही है। मैंने कहा कि उस रात में भी मैंने उसी औरत को देखी थी, लेकिन तूने मेरी बात पर विश्वास नहीं किया। फिर पता नहीं ये औरत कहीं गायब हो गई थी।
मेरी बहन ने कहा कि चलो दीदी हम जाकर उससे पूछते हैं वो कौन है। मैंने कहा नहीं, मुझे ठीक नहीं लग रहा है। हम लोगों ने वहीं पर इंतज़ार किया हमारे पापा के आने का। कुछ ही समय में पापा आए और हमारे भाई भी आ गए। हम लोगों ने उन्हें ये बात बताई। पापा ने कहा कि हो सकता है कोई पागल होगा, तुम लोगों को कितनी बार समझाया कि इन सब बातों पर ध्यान मत दिया करो। लेकिन जो मैंने देखी थी, मैं जानती थी कि उसमें कुछ तो गड़बड़ है। मैंने मेरी जाके मम्मी से भी ये बात कही। मम्मी ने भी मुझे कहा कि हो सकता है कोई पागल ही होगा, पापा कह रहे हैं ना, डरने की कोई बात नहीं है। मैंने भी कहा कि ठीक है। वहाँ से मेरा कॉलेज काफ़ी ज़्यादा दूर था, इसीलिए मुझे कॉलेज के लिए सुबह में साढ़े चार पाँच बजे के आसपास घर से निकलना पड़ता था, ताकि मैं अपनी कॉलेज साढ़े छः बजे तक कैसे भी पहुँच जाऊँ। जब मैं अगली सुबह वहाँ से कॉलेज के लिए निकली, तब मैंने देखा कि घर का दरवाज़ा खोलते ही वो औरत सामने पीपल के पेड़ के पास आंगन की दीवार पर बैठी हुई है और वो मुझे ही घूरे जा रही थी। मैं जब घर से बाहर निकली तो उसे देखकर मेरी चीख निकल गई। मैं दोबारा घर में आई, आकर अपने भाई को उठाने लगी। वो उठकर बाहर आया तो देखा कि वहाँ कोई औरत नहीं थी। वो मुझसे कहने लगा कि चल, डरने की कोई बात नहीं, मैं तुझे बस स्टॉप तक छोड़ देता हूँ। हमारे घर से बस स्टॉप कुछ एक ही किलोमीटर की दूरी पर था। मेरे भाई ने बाइक की चाबी ली और बाइक पर मुझे बस स्टॉप पर छोड़ दिया। मेरी बस पाँच बजकर दस मिनट की थी। जब हम लोग वहाँ पर पहुँचे तब मेरा भाई कहने लगा कि अब तो तू यहाँ पर आ चुकी है, अब तुझे यहाँ पर डरने की कोई ज़रूरत नहीं। मैं अब जाता हूँ, मुझे बहुत नींद आ रही। मेरा भाई वहाँ से लौट गया और फिर मैं कॉलेज के लिए चले गई। जब मैं शाम में घर में कॉलेज से आई तो मैंने देखा कि मेरे भाई की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। उसके हाथ पैर पे बहुत ज़्यादा चोट आई हुई थी और वो बिस्तर पर लेटा हुआ था। मैंने आकर पूछा कि क्या हुआ इसे, इसकी तबीयत ख़राब कैसे हो गई, एक्सीडेंट हुआ क्या? तभी पापा ने मुझसे कहा कि जो बात तू कह रही थी वो सच थी। तेरे भाई ने भी वैसी ही एक औरत को देखा और जब ये घर के आंगन के गेट के पास पहुंचा और अंदर बाइक को टर्न ले ही रहा था, तब वो औरत पीपल के पेड़ से छलांग लगाकर ठीक इसके सामने आकर खड़ी हो गई, जिसकी वजह से इसका बैलेंस आउट हो गया और ये गिर गया। मुझे तो बस पापा ने इतना ही बताया था। जब रात में खाना खाकर सब सोने के लिए चले गए, तब मेरा भाई मेरे कमरे में आया और वो आकर मुझसे कहने लगा कि तू जानती है आज मेरे साथ क्या हुआ? मैंने कहा कि हाँ, पापा ने तो बताया था। वो कहने लगा कि नहीं, उसके बाद भी कुछ और ज़्यादा डरावना हुआ। मैंने कहा क्या हुआ? वो कहने लगा कि जब मैं बाइक से गिरा और मेरे हाथ पैरों से खून निकलने लगा, तब मैंने देखा कि वो औरत मेरे सामने तो खड़ी थी, लेकिन वो मुझ पर हमला नहीं की। मैं जैसा तैसा उठकर वहाँ से घर की ओर आगे बढ़ा और वो औरत ठीक मेरे सामने से कहीं गायब हो गई थी। जब मैं बाइक स्टैंड पर लगाकर घर में जा रहा था, तब मुझे पीछे से आवाज़ आई। मैं जब पीछे मुड़कर देखा तो पाया कि जिस जगह पर मेरा खून गिरा हुआ था, वो औरत वहीं पर बैठकर ज़मीन पर मेरा पड़ा हुआ खून चाट रही थी। ये देखने के बाद मैं डर से कांपने लगा और तुरंत ही दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गया और तुरंत ही जाकर पापा का दरवाज़ा खटखटाया। जब पापा बाहर आए तो मैंने पापा को सारी बात बताई। पापा ने कहा कि चल, मैं भी देखता हूँ कौन है वो। लेकिन जब हम लोग बाहर निकले तब वो औरत वहाँ पर थी ही नहीं और जो ज़मीन पर मेरा खून पड़ा हुआ था वो अब बिल्कुल भी नहीं था। यानी कि देखकर लग ही नहीं रहा था कि वहाँ पर मेरा खून गिरा हो। उस औरत ने मेरे खून को वैसा चाटा था। मैंने जब मेरे भाई से ये बात सुनी तब मैं भी डर के मारे कांपने लगी। मैं मेरे भाई से कह रही थी कि अब मैं कल सुबह अकेले कैसे जाऊंगी। अगली सुबह जब हुई तब मैं घर से निकली। मैंने देखा कि रास्ते में अब मुझे कोई भी दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहा था। मुझे लगा कि शायद आज वो चुड़ैल या वो औरत नहीं है। मैं अपने घर से निकलकर बस स्टॉप के लिए पैदल जाने लगी। आधा रास्ता पार करने के बाद मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसा कि कोई मेरा पीछा कर रहा है। जब मैंने पीछे पलट कर देखा तो पाया कि ये वही औरत थी। अब भी वो काले रंग के ही कपड़े में थी और वो मेरे पीछे तेज़ी से आ रही थी। शायद वो मेरा भी अब खून पीना चाह रही थी। मेरे मन में बहुत अजीब अजीब तरह से ख्याल आ रहे थे। एक बार को ये भी लग रहा था कि शायद उस बिल्ली को भी इसी ने वैसा मारा होगा। मैं जल्दी जल्दी भागते हुए वहाँ से बस स्टॉप की ओर बढ़ने लगी। बस स्टॉप के पहुँचने से पहले ही मैं भी ज़मीन पर गिर पड़ी, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि पीछे से किसी ने ज़ोर से धक्का दिया। लेकिन जब मैं पीछे पलट कर देखी तो पाया कि पीछे कोई नहीं था। समझ में नहीं आ रहा था कि वो औरत अचानक से कहाँ गायब हो गई। फिर मैं वहाँ से उठी और जल्दी जल्दी बस स्टॉप की तरफ भागकर पहुँच गई। वहाँ से मैं अपने कॉलेज चले गई। जब मैं शाम में लौटी तब मैंने घर वालों को मेरे साथ घटी घटना बताई। मेरे पापा अब थोड़ा गंभीरता के साथ मेरी बात को सुने और कहने लगे कि हमें कुछ तो करना होगा उस औरत का, लेकिन मुझे अब तक वो औरत कहीं दिखाई नहीं दे रही।
वो रात तो हम सब सो गए। जब सुबह में मैं उठी, तब मेरे पापा अपने ही बिस्तर पर लेटे हुए थे और कंबल ओढ़ कर काँप रहे थे। मैंने जाकर उनसे पूछा कि पापा क्या बात है? फिर पापा ने बताया कि तुम लोग सच कह रहे थे, जो औरत है, जिसे हम एक साधारण या पागल औरत समझ रहे थे, वो एक आत्मा है। हमने कहा, पापा आत्मा है? मैं तो सुन के वैसे ही घबरा गई। मैंने कहा, पापा अभी हमें क्या करना चाहिए? पापा ने कहा कि कुछ नहीं, मैं जानता हूँ कि हमें इस आत्मा से कैसे बचना है। फिर पापा ने मुझे कॉलेज ना जाने को कहा। मैं दोबारा से अपने कमरे में चले गई। जब अगली सुबह हुई, तब पापा ने पूरी बात और अच्छे से बताई। वो कहने लगे कि रात में देखने के लिए मैं खुद जानबूझकर जागा हुआ था और जब मैं अपने घर के बाहर निकला तो उस औरत को पीपल के पेड़ के ऊपर देखा। वो पीपल के पेड़ पर बैठकर कुछ खा रही थी और जो भी वो खा रही थी वो किसी जानवर के मांस का टुकड़ा था, क्योंकि उसमें से खून नीचे ज़मीन पर टपक रहा था। फिर मैंने देखा कि वो ख़त्म हो जाने के बाद वो एक बंदर के बच्चे की तरह पेड़ पर से नीचे छलांग लगा दी और जितना भी खून नीचे टपका हुआ था वो सबको अपनी लंबी जीभ से चाटने लगी। चाटने के बाद वो दोबारा उस पेड़ पर चढ़ गई और फिर पता नहीं एक हवा के झोंके की तरह कहीं तो गायब हो गई। अगली सुबह में पापा ने जब ये सारी बात बताई तो हम और ज़्यादा डरने लगे। फिर पापा ने एक आदमी को बुलवाया जो कि उनके एक दोस्त के कोई जान पहचान का था। वो आदमी आकर पीपल के पेड़ के पास जाकर उस पीपल के पेड़ पर हाथ रखा और कुछ पढ़कर कहने लगा कि इस पेड़ के ही अंदर उस आत्मा का वास है, इस पेड़ को कटवा देंगे तो सारी चीज़ें ठीक हो जाएगी। फिर क्या था, उसी दिन पापा ने उस पेड़ को वहाँ से कटवा दिया और वो आदमी जिसने पीपल का पेड़ कटवाने को कहा था वो उस कटे हुए पेड़ को लेकर अपने साथ कहीं चला गया। पेड़ तो काफ़ी बड़ा था, इसीलिए हमें उसके लिए भी ट्रक करनी पड़ी थी। वो कहने लगा कि मैं ले जाकर इसे जला दूंगा और उसके बाद उस आत्मा से तुम सभी लोगों को हमेशा के लिए मुक्ति मिल जाएगी। दोस्तों, सच में वैसा ही हुआ। जब से वो पीपल का पेड़ कट गया, हमने ना ही तो कभी कोई दुर्घटना को देखा और ना ही कभी उस चुड़ैल को या उस आत्मा को अपने आसपास भी देखा। मेरी मम्मी कहती है कि कुछ आत्माएं पीपल के पेड़ में वास करती है, जो बुरी आत्माएं भी होती है वो भी पीपल के पेड़ में वास करती है और लोगों को बेवजह परेशान करती है। तो दोस्तों, ये थी पूजा जी की कहानी। बढ़ते हैं अगली कहानी की ओर।
दोस्तों, हमारी अगली कहानी हमें आफ्ताब ने भेजी है। चलिए इनकी कहानी शुरू करते हैं। दोस्तों, आज जो घटना मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, ये 2003 में हमारे साथ घटी थी। उस समय मेरी उम्र 20 साल की थी। मुझे अच्छे से याद है कि हम एक सोसाइटी में शिफ्ट हुए थे और हम सभी लोग वहाँ पर नए थे। वो बिल्डिंग भी नई बनी हुई थी। जब हम वहाँ पर शिफ्ट हुए, तब उस पूरी बिल्डिंग में शायद ही चार पांच लोग रह रहे थे। बिल्डिंग चार माले की थी, लेकिन उसका जो बैक साइड था, वहाँ बड़ी सी खाड़ी थी और कोई भी आसपास वहाँ पर दूसरी बिल्डिंग नहीं थी। हाँ, जो बिल्डिंग का मेन एंट्रेंस था, उसके सामने एक और सोसाइटी बन रही थी, जो कि अब तक पूरी तरह से बनी हुई नहीं थी। जब हम वहाँ पर शिफ्ट हुए तो सबसे पहले मेरा छोटा भाई मेरे पापा से कहने लगा कि ये कैसी वीरान जगह है जहाँ पर हम शिफ्ट हुए हैं, यहाँ आसपास कोई नहीं दिखता है, ऐसी जगह यहाँ पर हमारा कोई दोस्त भी नहीं बनेगा। मेरे पापा उसे समझाने लगे कि कोई बात नहीं, कुछ समय और जाएगा तो तुम लोगों को भी यहाँ पे रहने की आदत हो जाएगी। दरअसल बात ये थी कि हम लोगों को वो घर काफ़ी सस्ते में मिल रहा था, इसीलिए पिताजी ने वो घर को ख़रीदने का ही सोचा था और हम लोग उस घर को ख़रीद कर ही उसमें रहने के लिए गए हुए थे। जब हम वहाँ पर रहने के लिए गए और रहना शुरू किया, तभी शाम में मेरी मम्मी को हर बार ऐसा लगता जैसा कि हमारे बेडरूम में कोई तो है, और वो कुछ ही टाइम के लिए होता, जैसा कि पाँच मिनट या सात मिनट के लिए। उसके बाद सब कुछ नॉर्मल हो जाता। और जब भी मेरी मम्मी को वैसा लगता तब वो मगरिब का टाइम होता। ये बात मम्मी ने कई बार मेरे पापा से कही, लेकिन पापा हर बार यही बोलते थे कि ये तेरा वहम है। ये बोलकर वो बात को घुमा देते थे, लेकिन मम्मी जानती थी कि बात कुछ और ही है। एक दिन जब मम्मी शाम के समय बेडरूम में गई और बेडरूम की खिड़की से कपड़े निकालने लगी, तब उन्हें ऐसा महसूस हुआ जैसा ठीक उन्हीं के पीछे कोई खड़ा हुआ है और उन्हें घूर रहा है। मम्मी एकदम से पीछे पलट कर देखी तो वहाँ कोई नहीं था, लेकिन उन्हें एक बार को ऐसा लगा कि शायद कोई था जो मेरे पीछे ही पलटते साथ गायब हो गया। मम्मी ने वो रात भी पिताजी से सारी बात कही, लेकिन फिर से पापा मानने को तैयार ही नहीं थे और वो सिर्फ एक ही बात बार बार बोल रहे थे कि ये तेरा वहम है। फिर कुछ दिन बीते ही थे कि मम्मी ने महसूस किया उस कमरे से शाम के समय अब कुछ आवाज़ें भी आती है। वो आवाज़ें ऐसी है जैसा कि कुछ दो चार लोग मिलकर आपस में बात कर रहे हो। कई बार ऐसा लगता कि बेडरूम का दरवाज़ा अपने आप बंद हो गया है।
जबकि हवाएँ भी नहीं चलती थी, फिर दरवाज़ा अपने आप बंद कैसे हो जाता था? यह बात मम्मी के भी समझ से परे थी और हम सभी लोग घर में उस बात पर ज़्यादा ध्यान ही नहीं देते थे। शायद मम्मी अकेले रहती थी, इसीलिए उनको ये सब चीज़ें ज़्यादा महसूस हो रही थी। अभी ये सारी घटना तो चल ही रही थी कि एक शाम मम्मी की तबीयत अचानक से ख़राब हो गई। मम्मी बताती है कि मैं अपने बेडरूम में जैसे ही घुसी, ऐसा लगा कि किसी ने मेरे पैर पर ज़ोर से मारा और उसके बाद मेरे पैर ने काम करना ही बंद कर दिया। पापा कहने लगे कि हो सकता है कुछ झटका आ गया होगा या सडनली ऐसा होता है आदमी के साथ कि चलते चलते उसके पैर में मोच आ जाती है, वैसा ही कुछ हुआ रहेगा। मेरे पापा मम्मी को लेकर हॉस्पिटल भी गए और वहाँ पर सारी रिपोर्ट्स भी करवाई, लेकिन सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल था, जिससे ये पता लगा कि मम्मी एकदम ठीक है। फिर मेरी मम्मी का पैर क्यों नहीं काम कर रहा था? उसके बाद कई दिनों तक मम्मी बेड रेस्ट पे थी, क्योंकि वो पैर उठाना तो दूर हिला तक नहीं पा रही थी। मैंने पापा से कहा कि पापा, मम्मी की रिपोर्ट्स तो सब नॉर्मल आई है, फिर मम्मी को ऐसा क्या हुआ है? पापा कहने लगे कि डॉक्टर्स ने दवाई तो दी है, पहले एक बार ये कोर्स पूरा हो जाने दो। डॉक्टर्स ने एक महीने का कोर्स दिया था। वो कोर्स ख़त्म हो जाने के बाद भी मेरी मम्मी की तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं हुई। पापा अब कहने लगे कि हमें और भी कोई बड़ा डॉक्टर दिखाना होगा। जब पापा ने एक डॉक्टर से कंसल्ट किया, वो काफ़ी बड़ा डॉक्टर था। उसने भी मम्मी की रिपोर्ट्स देखकर यही कहा कि इन्हें कुछ भी नहीं हुआ है, पता नहीं क्यों ऐसा है कि इनके पैर में ऐसी मोच आ गई कि ये पैर नहीं उठा पा रहे हैं। मैंने मेरी मम्मी की बात सुनकर जो पास में एक मस्जिद थी वहाँ जाकर मौलाना साहब को सारी बात बताई। वो हमारे घर पर आए और घर पर आने के बाद बेडरूम में गए। वो कहने लगे कि आवाज़ें तुम्हें किस टाइम पे सुनाई देती है? मम्मी कहने लगी कि मगरिब के टाइम पे, यानी कि जब सूरज डूबता है। वो मौलाना साहब कहने लगे कि ठीक है, कल मैं उसी समय पर तुम लोगों के घर पर आऊँगा और मैं भी वो चीज़ों को महसूस करूँगा। अगर जो तुम कह रही हो वो सच है तो तुम लोग बहुत बड़ी मुसीबत में हो। अगले दिन मौलाना साहब ठीक उसी समय पर आए और जैसे ही घर में घुसे उन्होंने कहा कि तुम जो कह रही थी वो बिल्कुल सच था। अभी तक तो वो बेडरूम में गए भी नहीं, हो सकता है कि उन्हें पहले से ही चीज़ें समझ में आ गई हो। वो मेरी मम्मी से कहने लगे कि जब तुम्हारे हस्बैंड आ जाए तो उन्हें मस्जिद में भेजना, मैं तुम्हें कुछ दूंगा।
पिताजी जब घर पर आए तो मम्मी ने और मैंने उन्हें सारी बात बताई। फिर वो मस्जिद में चले गए और वहाँ से एक तांबे के हंडे में कुछ पानी लेकर आए हुए थे। पानी लाने के बाद उन्होंने पूरे बेडरूम में उस पानी को छिड़क दिया, जिसके बाद बेडरूम में से धुआँ उठने लगा, जैसा कि जलती हुई आग पर हम पानी डालकर उसे बुझा देते हैं और फिर जो धुआँ उठता है वैसा ही धुआँ हमारे बेडरूम में से उठ रहा था। लेकिन एक बात ये थी कि उस धुएँ में बहुत गंध आ रही थी। हम सभी लोग अपनी नाक बंद करके घर के बाहर निकल गए और तुरंत ही मैं भागते हुए मस्जिद में गया। जाकर मौलाना साहब से सारी बात कही। मौलाना साहब भी घबरा गए और वो भी तुरंत मेरे साथ घर पर आ गए। घर आने के बाद उन्होंने कहा कि तुम्हारे घर में जिन्नातों का बसेरा है और बल्कि एक नहीं चार चार जिन यहाँ पर रहते हैं और वो जिन अच्छे नहीं हैं। दोस्तों, जिन्नातों में पाक जिन और नापाक जिन होते हैं। उन्होंने कहा कि तुम्हारे घर में नापाक जिन रहते हैं, इनसे बचने के बहुत कम चांसेस होते हैं। फिर उन्होंने कुछ तावीज़ें दी और कहने लगे कि इसे बेडरूम के दरवाजे पर और बेडरूम के अंदर ही अच्छे से टंगा दो, तीन दिन बाद मेरे पास आना। वो तीन दिन दोस्तों मैं आप लोगों को बता नहीं सकता हम पर कितने भारी गुजरे, क्योंकि अब वो आवाज़ें सभी लोग सुन सकते थे। पहले तो वो आवाज़ें सिर्फ दस मिनट आती थी, अब तो मगरिब से लेकर अगले दिन सुबह होने तक के वो आवाज़ें उस कमरे से आती थी। हम बहुत ज़्यादा डर कर उसमें रहने लगे थे। फिर जब तीन दिन हुआ तब मौलाना साहब आए और उन्होंने एक डब्बे में कुछ सामान लेकर आया था। वो सामान लाकर बेडरूम में रख दिया। कहने लगे कि आज रात में इस घर में कोई नहीं रुकेगा। हम सभी लोग उस घर से चले गए। अगली सुबह जब हम उस कमरे में गए तो वहाँ पर बहुत गंद आ रही थी और कुछ कचरा पड़ा हुआ था जो कि बिल्कुल काला काला सा था, समझ नहीं आ रहा था। मौलाना साहब भी हमारे साथ अगली सुबह में गए हुए थे। उन्होंने हम सभी लोगों को बाहर ही रुकने को कहा और ख़ुद अंदर गए। फिर सारा कचरा वहाँ से उठाया और उस डब्बे में डाल दिया। उस डब्बे में डालने के बाद वो पिताजी को डब्बा दिए और कहने लगे कि इसे कहीं ऐसी जगह गाड़ दो कि दोबारा कभी भी इस डब्बे को कोई खोल ना सके और ना ही देख सके। मेरे पिताजी मौलाना साहब से कहने लगे कि मैं इसे कहाँ गाड़ूँ और अगर मैं कहीं गाड़ दूँगा, अगर किसने कभी खोल दिया तो कोई दिक्कत की बात तो नहीं। वो कहने लगे कि अगर ये डब्बा खोल गया तो फिर तुम्हें कोई नहीं बचा सकेगा, सब लोग बेमौत मारे जाएँगे।
बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने के बाद मौलाना साहब ने कहा कि पास में जो कब्रिस्तान है, जब वहाँ पर किसी को दफनाया जाता है और छः फीट का खड्डा खोदा जाता है, तब तुम जो कब्र खोदता है उससे बात करो और उसको बोलो कि छः फीट नहीं बल्कि दस ग्यारह फीट तक के गहरा खड्डा खोदने के लिए। उसके बाद इस डब्बे को वहाँ पर दफना कर उस पर मिट्टी डाल देना और जब तक कि वो खड्डा छः फीट के लेवल का नहीं हो जाता तब तक उस पर मिट्टी भरते रहना। उसके बाद मेरे पिताजी ने वैसा ही किया और जाकर उसे एक कब्र के बीच में गाड़ दिया। दोस्तों, वो क्या था समझ में नहीं आया कि मौलाना साहब ने उस डब्बे में ऐसा क्या रखे थे और वो कचरा भी कैसे था, क्या था, वो भी नहीं पता। हम लोगों ने काफ़ी बार उनसे पूछने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने हर बार बस एक ही बात कही कि जो हो गया उसे बुरा सपना समझकर छोड़ दो, अब आगे की ज़िंदगी आप लोग खुशहाली के साथ रहो। और दोस्तों, उस दिन के बाद से लेके आज तक हमारे साथ कभी कोई दुर्घटना नहीं घटी। तो दोस्तों, ये थी आफ्ताब जी की कहानी। अब बढ़ते हैं हमारी अगली कहानी की ओर। दोस्तों, हमारी अगली कहानी उमेश ने भेजी है। इन्होंने पहले भी हमारे चैनल के साथ दो कहानियाँ शेयर कर रखी है। चलिए इनकी कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम उमेश है। आज जो घटना मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, ये घटना मेरी दादी ने मुझे बताई थी। हमारा जहाँ पर गांव है, उस गांव से कुछ दूरी पर एक बहुत पुराना गांव हुआ करता था और वो गांव नदी को लगकर था। उस गांव में जितने भी लोग रहते थे वो सभी लोग मछलियाँ पकड़कर अपना काम चलाते थे। मेरी दादी माँ बताती है कि वो 600-700 साल पुराना गांव एक दिन अचानक से ही एकदम खंडर हो गया। सभी लोग उस गांव को छोड़कर चले गए। पता नहीं क्या बात हुई होगी कि उसके बाद उस गांव में कभी कोई नहीं आया। वो गांव में आज भी कुछ टूटे फूटे घर है, जिसे देखकर समझ में आता है कि कई सालों पहले यहाँ पर लोग रहा करते होंगे, लेकिन फिर वो कहाँ चले गए उनका कोई अता पता नहीं। कहा जाता है कि अब उस गांव में, जो कि अब चुड़ैलों का बन चुका है, आज भी वहाँ पर आत्माएं और चुड़ैलों का बसेरा है। मेरी दादी माँ बताती है कि जब वो छोटी थी उस समय पर एक शाम वो अपने पिताजी के साथ कहीं जा रही थी। मेरी दादी माँ इसके साथ ये भी बताती है कि जब मैं छोटी थी तभी ही वहाँ पर कुछ लोग थे जो कहते थे कि उस गांव के पास से गुजरने में भी उन्हें कुछ अजीब सा लगता है, जैसा कि सर भारी हो जाता है, शरीर और ज़्यादा भारी महसूस होने लगता है, सर दुखने लगता है। कई बार कुछ लोग वहाँ पर हिप्नोटाइज भी हो जाते हैं और उस गांव की ओर खींचे चले जाते हैं। जो भी उस गांव के अंदर चला जाता है उसके बाद वो वहाँ से कभी नहीं लौट कर आता। उसका क्या होता है उसका कुछ पता नहीं।
अब घटना पर आता हूँ। जब एक शाम दादी माँ पिताजी के साथ कहीं से जाकर लौट रही थी, तब रास्ते में आते समय उसी गांव के रास्ते से वो लोग आ रहे थे और वो गांव काफ़ी अब भी दूरी पर था। लेकिन दादी माँ बताती है कि मेरी उम्र उस समय दस साल की थी और उस समय भी मैं उस गांव में से कुछ आवाज़ें बिल्कुल साफ सुन रही थी, जैसा मानो कि अंदर कोई शादी का फंक्शन चल रहा हो या अंदर बहुत सारे लोग मिलकर हंसी मजाक कर रहे हो। कई बार ऐसी भी आवाज़ें आती जैसा कि मेले में से आवाज़ आती है, बहुत सारे लोग चीख चीख कर हंस रहे हो। कहते हैं कि उस गांव का एक सबसे भयानक रूप ये था कि जब भी अगर कोई उस गांव में चला जाता तो वो एक तो लौट कर नहीं आता और उसके घर का कोई ना कोई इंसान वो भी अपने आप मारा जाता। ये पता नहीं कैसे हो रहा था। जो भी आदमी उस गांव में जाता वो तो मरता, लेकिन उसके जो रिश्तेदार होते, बाप, भाई, माँ, बेटा, कुछ भी, उनमें से एक की मौत भी निश्चिंत थी। अब यही सब चल रहा था कि एक शाम में जब मैं पिताजी के साथ आ रही थी और हम लोगों ने वो आवाज़ें सुनी, तब मैं काफ़ी ज़्यादा डर गई और डर के मारे मैं कांपने लगी। मेरे पिताजी मुझसे कहने लगे कि डरने की कोई बात नहीं है, हम अभी जल्दी ही इस रास्ते को यहाँ से पार कर लेंगे। मैं और मेरे पिताजी हम दोनों ही साइकिल पर थे। मैं पीछे बैठी हुई थी। मेरे पिताजी जल्दी जल्दी साइकिल चला रहे थे कि अचानक से साइकिल की चलते चलते चेन उतर गई। पिताजी ने मुझे उतारा और चेन को ठीक करने लगे। जब मैंने अपनी नज़रें उठाकर उस गांव की ओर देखा तो मैंने पाया कि कुछ लोग मुझे दिखाई दे रहे हैं जो बहुत तेज़ी से एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं। वो कौन थे मुझे समझ नहीं आ रहा था, लेकिन फिर देखते ही देखते वो कहीं हवा में ऐसे गायब हो जाते जैसा मानो कि वहाँ पर कोई था ही नहीं। वो एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर एकदम आसानी से छलांग लगा रहे थे। ऐसा लग रहा था कि जैसा उनके लिए छलांग लगाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं, बल्कि बहुत आसान सा काम है। मैं ये देखकर और घबराने लगी। मेरे पिताजी ने तब तक के चेन बना चुकी थी और फिर उन्होंने कहा कि चल जल्दी बैठ, अभी हमें यहाँ से निकलना है। मैं तुरंत ही पिताजी के पीछे बैठ गई और हम दोनों ही वहाँ से निकल गए। अभी वहाँ से निकलकर हम अपने घर पर तो आ गए थे, लेकिन जो मैंने देखा था उसका डर अब भी मेरे दिल में था। फिर कुछ दिनों के बाद हमें यूँ पता चला कि पास ही में रहने वाली मेरी एक सहेली थी जिसकी तबीयत ख़राब रहने लगी और जब हम लोग उसके घर पर उसे देखने के लिए गए तब वो एक बंद कमरे में बैठी हुई थी।
जब मैं उसके पास गई तो मैंने देखा कि वो गुर्रा रही थी और कुछ अजीब सी भाषा में बोल रही थी जो समझ में बिल्कुल नहीं आ रहा था। उसके जो पिताजी थे वो मेरे पिताजी के दोस्त थे। उन्होंने कहा कि क्या पता इसे क्या हो गया है, लेकिन अब मुझे इसकी बातें समझ में ही नहीं आती और ये जो अब तक सिर्फ भाजी खाती थी, अब ये मुझसे मांस मांगती है खाने में। ये सब हम देख ही रहे थे कि उस आदमी ने, यानी कि पिताजी के दोस्त ने मुझसे कहा कि ज़्यादा समय उसके पास मत रहो, यहाँ पर आ जाओ। मैं वहाँ आ गई। दोस्तों, जब मैं उस कमरे से निकली तो मैंने देखा कि उस कमरे का दरवाज़ा अपने आप बंद हो गया। मैंने तो दरवाज़ा बंद भी नहीं किया था। मैं भागकर पिताजी के पास आई और मैं कहने लगी कि पिताजी, आपने देखा दरवाज़ा अपने आप बंद हो गया। तभी मेरे पिताजी के दोस्त कहने लगे कि हमने भी देखा, ऐसी ही कुछ अजीब और भी चीज़ें हम देख रहे हैं और महसूस कर रहे हैं। फिर उन्होंने बताया कि मेरी जो बेटी है वो पूरा समय उसी कमरे में रहती है और रात के समय में भी वो दिया नहीं जलाती। शायद अब उसे अंधेरे में रहना ज़्यादा पसंद है। इसके बाद में वो आदमी कहने लगा कि तुम्हें पता है एक अजीब बात सबसे ज़्यादा हमें क्या डराती है? पिताजी ने कहा कि क्या? रात के समय जब हम इसके कमरे में ढूंढने के लिए इसे गए थे तब ये कमरे में ही नहीं थी, जबकि इसके कमरे का दरवाज़ा बंद था। हमने पूरा कमरा अच्छे से देखा। और वैसे भी आप लोग जानते ही होंगे जो पुराने घर होते थे गांव के, वो छोटे ही होते थे। वो कमरा बहुत छोटा ही था, लेकिन उनकी बेटी कमरे में नहीं थी। और जब सुबह में वो लोग कमरे का दरवाज़ा खोलकर दोबारा देखे तो पाया कि वो, यानी कि उनकी बेटी, वो अपने बिस्तर पर लेटी हुई थी और उसके चेहरे पर खून लगा हुआ था, जिसे देखकर ये समझ में आ रहा था कि रात में इसने कोई पक्षी या कोई छोटा मोटा जानवर मार कर खा गया हो। मेरे पिताजी ने और मैंने जब ये बात सुनी तो हम वहाँ से तुरंत उठ कर चले गए, क्योंकि हम दोनों ही डर गए थे। जब वहाँ से घर पर हम आए तो पिताजी ने मेरी मम्मी को सारी बात बताई और वो कहने लगे कि पता नहीं उसकी बेटी को ऐसा क्या हो गया है। मेरी मम्मी कहने लगी कि हम वहाँ पर किसी को दिखा सकते हैं। पिताजी कहने लगे कि किसको दिखाएंगे? तभी मम्मी कहने लगी कि मेरी जान पहचान में एक आदमी है जो कि बहुत अच्छा है, शायद वो हमारी कुछ मदद कर सके। पिताजी ने उस आदमी के बारे में पूछा और अगले दिन उस आदमी से मिलने चले गए। जब उस आदमी से मिलकर पिताजी लौट रहे थे तभी रास्ते में पिताजी को उनका दोस्त मिला और तभी ही मेरे पिताजी ने उन्हें सारी बात बताई। फिर वो कहने लगे कि कुछ समय पहले तुम्हारी बेटी उसी गांव के पास से आ रही थी, तुम उससे पूछना। और तभी ही वहाँ पर जितनी आत्माएं रहती है उनमें से एक आत्मा ने तुम्हारी बच्ची के शरीर में अपना वास कर लिया है।
जब उनके दोस्त ने ये बात सुनी तो वो तुरंत ही अपनी बच्ची के पास गए और जाकर उससे पूछने लगे। लेकिन अब तक काफ़ी समय हो चुका था, यानी कि बहुत देर हो चुकी थी, क्योंकि उनकी बच्ची अपने होश में ही नहीं थी। बस जब भी उससे बात करने जाओ तब वो गुर्राती या फिर चीखने चिल्लाने लगती और कुछ अलग सी भाषा में बात करती, जो कि समझ के बाहर था। वो रात जब पिताजी ने अपने दोस्त को बताया कि आज रात इसे निकलने मत देना, क्योंकि आज रात में वो आदमी आएगा और आकर तुम्हारी बच्ची को शायद वो ठीक कर दे। तभी ही वो सभी लोग रात में उस आदमी के आने का इंतज़ार कर रहे थे और जैसे ही सूरज डूबा उनकी बच्ची की अजीब व गरीब हरकतें शुरू हो गईं। इसीलिए डर की वजह से सभी लोगों ने घर के उसके हाथ पैर बांध दिए कि वो कहीं जा नहीं पाए। लेकिन उसके बाद उन लोगों ने देखा कि वो छोटी सी बच्ची वो आँखों से इशारा कर रही थी और जो भी चीज़ की तरफ वो देखती वो हवा में उड़ जाती और ज़मीन पर गिर कर टूट जाती। कई बार तो उसने आँखों से इशारा करते हुए बड़े-बड़े घर के सामान को ही हवा में उड़ा दिया और उड़ाकर वो घर के ही लोगों के ऊपर फेंक देती ताकि वो लोगों से उसे छुटकारा मिल जाए और वो वहाँ से भाग जाए। अभी ये सब चल ही रहा था कि अचानक से वो आदमी आ चुका था और जैसे ही उसने ये सब देखा वो तुरंत ही उस बच्ची के सामने जाकर खड़ा हो गया और उसके माथे पर अपना हाथ रखकर वो कुछ पढ़ने लगा, जिसके बाद वो एकदम शांत होकर ज़मीन पर गिर पड़ी, क्योंकि अब तक जिस कुर्सी से उसके हाथ पैर बांधे हुए थे वो भी टूट चुकी हुई थी। इतना सब देखकर घर के लोग काफ़ी ज़्यादा डर गए थे। फिर उस आदमी ने उसका हाथ पकड़ा और कहने लगा कि अगर आज आप सभी लोग मुझे अकेला इस घर में छोड़ दो तो मैं आप सभी लोगों से वादा करता हूँ कि अगली सुबह होने से पहले पहले आपकी बच्ची बिल्कुल ठीक हो जाएगी। घर के सभी लोग उस घर को छोड़कर बाहर निकल गए और वो आदमी उस बच्ची के साथ कमरे में कई समय तक अकेला रहा, जिसके बाद अंदर से कई ज़्यादा ज़ोरों से चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आती रहीं। लेकिन उसने पहले ही मना करके रखा था कि चाहे कुछ भी हो जाए अंदर कोई नहीं जाएगा, तो इसीलिए अंदर कोई नहीं गया, सब बाहर ही खड़े हुए थे। सुबह जब हुई तब उन लोगों ने अपनी बच्ची की हालत देखा। उस बच्ची की आंखों के नीचे काले गड्ढे पड़ चुके थे और शरीर ऐसा सूख चुका था जैसा शरीर में खून की एक बूंद भी ना हो। घर के लोगों ने जब ये देखा तो वो चीखते चिल्लाते हुए उसी आदमी को चिल्लाने लगे कि हमारी बच्ची को क्या कर दिया आपने।
उस आदमी ने सभी लोगों को समझाया कि अभी अभी इसके आंग में से वो आत्मा निकली है, इसे रिकवर होने में थोड़ा टाइम जाएगा। और दोस्तों, फिर वैसे ही हुआ। कुछ ही समय के बाद मेरी सहेली अब बिल्कुल ठीक हो चुकी थी। फिर उस आदमी ने बताया कि मेरी सहेली के बाल काफ़ी लंबे थे, जो आत्मा इसके शरीर में वास की थी वो आत्मा को इसके बाल बहुत ज़्यादा पसंद आ गए थे और इसीलिए उसने इसके शरीर पर अपना कब्ज़ा जमा लिया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की सभी कहानियाँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आई होगी। दोस्तों, इनमें से जो भी कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो उसके बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलना। चैनल पर नए हो तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाना। मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में।